Hello guys and welcome to your own channel Oxiinc Digital. आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम कुछ नए क्वेश्चंस के ऊपर बात करेंगे क्योंकि कई लोगों को लेकर के अभी डाउट है कि अभी oxiinc जो है वो कम बैक करेगा या नहीं करेगा। इतने सारे कॉल रिकॉर्डिंग, एक एक कॉल रिकॉर्डिंग सुनाने के बावजूद भी अभी लोगों को डाउट है। बताओ, जो डायरेक्ट सीईओ से बात हुआ उस कॉन्फ्रेंस में होने के बाद वही रिकॉर्डिंग हमारे पास जब आई तो उससे ही हम लोगों ने आपसे शेयर किया। फिर भी अभी लोगों को डाउट है कि ये डब किया हुआ है तो इधर से उधर से आया है। ऐसा हमें देना होता तो इतने टाइम से हम लोग ऑलरेडी आपको यहाँ पे दे चुके होते इधर उधर की कॉल रिकॉर्डिंग्स, लेकिन हम वेट कर रहे थे कि जेन्युइनली जब company जो है वो कम बैक करे और सीईओ की तरफ से जब कोई नोटिफिकेशंस या कोई अपडेट्स हमारे पास आए, चाहे वो कॉल रिकॉर्डिंग के ही फॉर्म में, तो वो हम आप तक दें। तो वही हम लोग आपके साथ शेयर करने की कोशिश कर रहे थे, बट स्टिल आप लोगों को शायद नहीं उस पर विश्वास हुआ। ठीक है, वो सब आप लोग के ऊपर है, बट स्टिल वो सब तो जेन्युइन था, बिल्कुल कॉल रिकॉर्डिंग भी बिल्कुल सही था और oxiinc come back करने वाला है। आ, उसी के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशंस आई है जो अभी कुछ ही दिन में जो नोटिफिकेशंस आने वाले हैं और जो कुछ कॉन्फ्रेंस होने वाले हैं और क्या टाइम होगा कि company जो है कम बैक वगैरह करेगी, उसका कुछ स्पेसिफिक डेट वगैरह जो है वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर की जाएगी इस वीडियो में। और पेमेंट के ऊपर भी बात होगा कि आपका पेमेंट जो आपको कब तक रिसीव हो जाएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव ऑन करते हैं। वीडियो की तरफ मूव ऑन करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए SUBSCRIBE, बेल आइकन को कर लीजिए ऑन और इसे ज़्यादा से ज़्यादा LIKE और SHARE ज़रूर करें ताकि हर किसी को INFORMATION मिल सके जो भी oxiinc से जुड़े हैं और बाकी सबको INFORMATION होगी तभी आपके लिए भी इजी होगा। और जो बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है company को लेकर के कि हाँ ये चीज़ वो चीज़, ये थोड़ा सा कम होगा। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं। सबसे पहला जो न्यूज़ है वो ये है कि अभी कल परसों में एक नया कॉन्फ्रेंस होने वाला है जो कि सीईओ डायरेक्टली कुछ लीडर्स के साथ करेंगे। तो उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होगी डायरेक्टली सीईओ जो है वो कम्युनिकेट करेंगे। तो जितनी जल्दी हमारे पास वो सारी INFORMATION आती है फिर हम आपको वो सारी चीज़ें भी शेयर कर देंगे। अब उतनी सारी INFORMATION देने के बाद भी अगर आपको उस पर डाउट हो तो अब उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि अब जितनी चीज़ें हैं, जो अपडेट्स हैं, जो आती है वो बिल्कुल जेन्युइन आती है। बस चीज़ें ये है कि कभी-कभी कुछ INFORMATION ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है, क्योंकि अब एकदम जिस तरह के कंडीशंस चल रहे हैं उस टाइम पे इतनी इन्फॉर्मेशन भी मिल जा रही है, वो भी बहुत है। तो ये सारी चीज़ें जो आई हैं कि अभी कल परसों में कुछ कॉन्फ्रेंस होने वाले हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें company को लेकर के जो है वो क्लियर हो जाएगा, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन यानी कि आपको भी शेयर कर दिया जाएगा। तो ये था पहला। दूसरा है हमारा जो अपडेट, वो है इस चीज़ को लेकर कि company कब तक रीओपन हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो company जो है स्टार्टिंग से ही ओपन ही है, बट बीच में इन सारी चीज़ों की वजह से जो सारा जो वर्क है वो जो रुक गया और जो इतने सारे डिले हुए पेमेंट्स आने वाले में और बहुत सारे जो प्रॉब्लम हुआ, वर्क नहीं मिला, पैसे नहीं मिले, ये सारी चीज़ों की वजह से जो company एक तरह से समझ लीजिए कि हमारे लिए तो बंद ही हो गई, क्योंकि हमें पैसे नहीं मिले तो एक तरह से उस टाइम तो हमारे लिए बंद ही था। तो अब हम सबको जो पैसे वापस से मिलने का जो टाइम है और जो company जो है वापस से रीओपन होगा उसका जो टाइम है वो अप्रॉक्स आप मान के चलिए अप्रैल तो ऑलमोस्ट ख़त्म ही है, लेकिन जो अपडेट्स आ रहे हैं हमारे पास लीडर्स की तरफ से वो तो ये आ रहा है कि इसी अप्रैल में ही रीओपन हो जाएगा। बट इतना जो अपनी तरह से हम लोग को लग रहा है वो हम लोग को जहाँ तक लग रहा है कि अप्रैल में तो नहीं, मई में ही ओपन हो पाएगा और अप्रैल में इसका कोई भी ओपन होने की संभावनाएं तो नहीं दिख रही है। लेकिन अपडेट्स यही आ रहा है कि अप्रैल लास्ट होते होते जो company है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। और वैसे भी बहुत ज़्यादा एग्जैक्ट डेट तो हम अभी नहीं दे सकते, क्योंकि अगर आपने कॉल रिकॉर्डिंग्स ध्यान से सुनी होगी तो उसमें साफ-साफ कहा गया है सीईओ के थ्रू कि आप अभी कोई स्पेसिफिक डेट ना दें, बस आप ये बताएं कि हाँ सर से बात हो गई है, क्योंकि जब तक वो अपनी तरफ से कोई कंफर्मेशन ना करें तब तक आपको कोई भी चीज़ स्प्रेड ना करें। तो इसलिए हम कुछ ऐसा पर्टिकुलर बता भी नहीं रहे हैं, क्योंकि जब सीईओ भी नहीं कंफर्म कर रहे हैं, जब सर ही नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम लोग अपनी तरफ से क्या दे सकते हैं। तो इसलिए कोई स्पेसिफिक डेट नहीं बता सकते हम। लेकिन हाँ, जहाँ तक अगर देख रहे हैं हम लोग सिचुएशंस को, तो उसके हिसाब से तो अप्रैल लास्ट में होना मुश्किल ही है, मई तक में ये जो है company वापस से रीओपन हो सकती है। इसके बाद जो तीसरा है वो ये है कि जो नोटिफिकेशंस वगैरह है वो कब तक आ जाएगा प्रॉपर वे में, जो company के साइट से उस पर हमें नोटिफिकेशंस कब तक देखने को मिल जाएगा। तो गाइज़ जो Notification है वो बहुत जल्द इस अप्रैल में ही देखने को मिल जाएगा। कुछ नोटिफिकेशंस अप्रैल के लास्ट तक या मई के स्टार्टिंग तक, जो ये तो डेफिनेट है कि कुछ ना कुछ नोटिफिकेशंस देखने को मिल जाएंगे।
और company कैसे आगे जो काम करेगी वो सारी चीज़ें भी धीरे धीरे हमारे पास नोटिफिकेशंस के थ्रू, कॉन्फ्रेंस के थ्रू आता रहेगा। और एक बात और बोलना चाहूँगी, जो कॉल रिकॉर्डिंग्स आते हैं वो बिल्कुल जेन्युइन होते हैं। उसको जो सुनने के लिए एक एक वीडियोस अपलोड करते हैं उसको ध्यान से सुना कीजिए, क्योंकि हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ होता है जानने के लिए, इसीलिए उसे अपलोड किया जाता है। यहाँ बार बार आपको पुराने वीडियोस नहीं दिखाए जाते हैं, उस सारे वीडियोस में कुछ एक अपडेट्स ऐसे होते हैं जिन्हें आपको जानना होता है। ढेर सारी बातें होती है, ऑब्वियस सी बात है, कॉल रिकॉर्डिंग है तो उसमें बातें ही होंगे, तो उसी बातों में ही कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी होते हैं, वही सुनने के लिए आपको वीडियोस दिए जाते हैं। वरना इतना मेहनत करके उसे अपलोड करने का और अपना टाइम वेस्ट करने का हमारा ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होता है। लेकिन जब company के लिए कुछ, आप company से जुड़े हैं और company के कुछ information है और वो इम्पोर्टेंट है तो उसे आपको जानना चाहिए, इसीलिए वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो है, टॉपिक है आज का, वो है पेमेंट। क्योंकि पेमेंट के लिए ये सारा मारा मारी हो रहा है, company के आने जाने ये वो सारे चीज़ों पे जो इतने सारे बवाल है वो सब पेमेंट को लेकर ही है। अगर किसी का पेमेंट नहीं फंसा होता तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे एक भी ऐसा होगा पर्सन जिसे company के आने जाने से कोई मतलब होता। तो बात कर लेते हैं हम लोग पेमेंट के ऊपर कि पेमेंट क्या company अभी दे पाएगी। तो गाइस, जैसा कि company के डायरेक्टली सीईओ ने ही ये कहा है कि अभी इन सब चीज़ों पे बात नहीं होगी, जैसे जैसे company आगे चलेगी वैसे वैसे ये नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे और पेमेंट कब से स्टार्ट होगा वो जब आगे के चीज़ों को देख के, सिचुएशंस को देख के फिर वो आपको डायरेक्टली खुद बताएंगे। लेकिन अगर आप हमारी बात करें तो जहाँ तक हम लोग सिचुएशंस को देख के बता पा रहे हैं तो अभी पेमेंट मिलना तो बिल्कुल मुश्किल है, क्योंकि अभी company जो है वो स्टार्ट होगी, अभी नोटिफिकेशंस आना स्टार्ट होगा, अभी कॉन्फ्रेंस होगा, फिर उसके बाद नोटिफिकेशंस आएंगे, फिर company रीओपन होगा, फिर वापस से आपको टास्क मिलेगा, फिर जब आपका इनकम जनरेट होगा तब आपको मिलेगा। इस तरह के प्रोसीजर तो है ही है, ये तो सबको अंडरस्टूड है कि ये प्रोसीजर तो चलेगा ही। तो आप खुद से समझ सकते हैं कि अभी पेमेंट कब तक मिलेगा। हाँ, लेकिन ये है कि company come back कर रही है तो ऑब्वियस सी बात है आपको पैसे तो मिलने ही मिलने हैं। इस चीज़ के लिए तो बिल्कुल आप एकदम निश्चिंत रहें कि पैसे तो मिलेंगे, भले ही आपको कोई भी इंसान भड़काए या कुछ भी आपको इधर उधर देखने को मिले, अगर आप अपना थोड़ा सा दिमाग यूज़ कर लीजिएगा और भड़किए और र्यूमर्स में ना पड़िए, बल्कि जेन्युइन हो करके जेन्युइन इन्फॉर्मेशंस पे ध्यान दीजिए।
अगर आप लोग में से कोई कॉन्फ्रेंस में रहा होगा तो उसको पता होगा कि बिल्कुल सर ने खुद डायरेक्टली आकर के बात किया है और सारी इन्फॉर्मेशन दिया है। तो वो सब company के कम होने के लिए ही दिया है, company वापस से स्टार्ट करने के लिए दिया है। और ख़ुद आपने कॉल रिकॉर्डिंग में सुना होगा कि सर ने खुद ही कहा था कि उन्होंने दो तीन महीने के लिए company चलाने के लिए नहीं खोला है, वो company को आगे ले जाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने company को खोला है और आगे भी वो चलाएंगे। जब उन्होंने इतना कह दिया और सारे एफर्ट वो कर रहे हैं। ऑलरेडी मैंने आपको शुरू से ही, स्टार्टिंग से ही, जब company की कोई Notification नहीं आ रही थी तब भी यही बता रही थी कि आप पेशेंस बना के रखिए, डेफिनेटली company वापस आएगी। हाँ, थोड़ा प्रॉब्लम है, और जो मैंने आपको बताया भी था उसी टाइम कि हाँ ये सारी जो company के साथ ऐसे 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 प्रॉब्लम है, वही सारी चीज़ें बाद में अभी आपको जानने को भी मिल रहा है। तो थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिए, पेशेंस रहेगा तो पैसे भी आपको ज़रूर मिलेंगे। तो पेशेंस के साथ आप वेट करिए, जो company है वो कम बैक होने ही वाली है, बहुत जल्द सब कुछ फिर से स्मूथ हो जाएगा और पैसे वगैरह भी आपको मिलने लगेगी। हाँ, आगे Notification आने के बाद ही पता चलेगा कि किस तरीके से पैसा मिलेगा, कितना पैसा मिलेगा, कौन से परसेंटेज के अकॉर्डिंग मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें हमें Notification के बाद ही पता चलेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। जब नोटिफिकेशंस वगैरह आ जाते हैं या कल के कॉन्फ्रेंस में हमें कोई और इन्फॉर्मेशन मिलती है तब हम आपके साथ यहाँ पे उसे भी शेयर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते, स्टे सेफ।